पी चिदम्बरम कांग्रेस के नेता हैं, लंबे समय तक उन्होंने सत्ता का मजा लिया है। devendrafadnavis BJP के नेता हैं, अब वो मुख्यमंत्री हैं। दरअसल महाराष्ट्र में मराठा आंदोलन चल रहा है। devendrafadnavis का एक बयान आया कि जाति मेरे हाथ में नहीं है, मैं किस जाति में पैदा हुआ ये मेरे हाथ में नहीं है, और मेरी जाति की संख्या कम है तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ। जाति एक सच्चाई है। सोचिए, आज चिदम्बरम ने उस पर लेख लिख दिया कि जाति किसी के हाथ में थोड़ी है। मतलब सोचिए, जाति जनगणना ने किस तरह से सभी पॉलिटिकल पार्टी के सवर्ण नेताओं को एकजुट कर दिया है। लेकिन पी चिदम्बरम, जिसने इंडियन, अ, द इंडियन एक्सप्रेस में जो आर्टिकल लिखा है उसके कुछ सार बताऊंगा। यही पी चिदम्बरम हैं, जब ये मंत्री थे तो इनके सारे कारस्तानी भी बताऊंगा। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं national dastak। जिन लोगों ने जाति बनाई, जिन लोगों ने जाति के नाम पर अपने आप को श्रेष्ठ बताया, जिन लोगों ने जाति के नाम पर मलाई खाई और जिन लोगों ने जाति के नाम पर अत्याचार किया, ये मैं नहीं कह रहा हूं। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जो खुद ब्राह्मण जाति से है, वो कहते हैं कि जाति किसने बनाई? पंडितों ने। जाति के नाम पर जानवर जैसा दूसरों के साथ व्यवहार किसने किया, वो भी बताया है। लेकिन अब devendrafadnavis को लगता है कि उनकी जाति की संख्या कम है तो उनको बहुत नुकसान हो रहा है, जाति उनके हाथ में नहीं है। devendrafadnavis जी है आपके हाथ में, जाति खत्म भी आप कर सकते हैं। और जाति के नाम पर जो रसूख आपने 2000 साल से भोगा है ना, उसको बस पाट दीजिए, कुछ मत कीजिए। इस देश में जो जाति के नाम पर आपने जो लाभ लिया है 2000 साल तक, बस 2000 साल तक आप अपने आप को दूसरी जाति में कर लीजिए और नुकसान जो पढ़ने लिखने से अपने आप को दूर कर लीजिए। लेकिन संविधान ये नहीं कहता है। बाबा साहब ने जब संविधान लिखा, जब जातियां खत्म की, तो उन्होंने कहा कि हम अब जाति खत्म कर रहे हैं और हम सब आज से एक हैं। उन्होंने बस इतना किया कि जिनको जाति के नाम पर, जिन लोगों ने जाति बनाई, जिन लोगों ने जाति के लाभार्थी थे, उन लोगों ने जाति के नाम पर जो अत्याचार किया था उसको खत्म करने के लिए कुछ उन्होंने अफर्मेटिव एक्शन और प्लान बताया कि जिनके साथ जातिवाद हुआ है उनको मौका मिलना चाहिए। और सोचिए, पी चिदम्बरम को बहुत दर्द हो गया। पी चिदम्बरम भी ब्राह्मण समाज से आते हैं, उनको भी लगता है ये वही पी चिदम्बरम है जो यूपीए वन में तो ठीक ठाक दबदबा था, रामविलास पासवान थे, लालू यादव थे, अर्जुन सिंह थे। जब अर्जुन सिंह ने एससी एसटी ओबीसी को रिजर्वेशन, ओबीसी रिजर्वेशन को कॉलेज यूनिवर्सिटी में लागू कर दिया, उसके बाद यूपीए टू में प्रणब मुखर्जी, ची-, पी चिदम्बरम और कपिल सिब्बल की तिकरी थी। ये ब्राह्मण तिकरी थी जिसने बहुजनों को ऐसे ऐसे दंड दिए जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। यूपीए टू में ही झूठे झूठे आरोपों में कनिमोझी, ये राजा जैसे दलित पिछड़े नेताओं को जेल में डाला गया, जबकि वो इनके मंत्री थे।
इन्हीं चिदम्बरम के कहने पर। यही पी चिदम्बरम है जिन्होंने पीएमएलए, आज जो ईडी ईडी हो रहा है ना, इन्हीं ने ये सारा ईडी में जो सारा जो संशोधन है ये पी चिदम्बरम का किया हुआ है। ये पी चिदम्बरम ने ग्रीन हंट कैंपेन चलाया, आदिवासियों की जमीनें छीनी गई, जंगल काटी गई। पी चिदम्बरम, सोचिए, कांग्रेस ने पोटा टाडा न जाने कैसे कैसे कानून बनाए, मुसलमानों को 20-20 साल तक जेल में रखा गया। आज जो शर्जील इमाम, उमर खालिद, खालिद सैफी जो आज जेल की सजा काट रहे हैं, मीरान हैदर, ये सारे कानून ये बीजेपी नहीं लाई है भाई साहब, ये सब कांग्रेस का और पी चिदम्बरम की करतूत है। और उससे भी बड़ा, उस समय गोपीनाथ मुंडे, हुकुमदेव नारायण यादव संसद में जब जाति जनगणना की लड़ाई लड़ रहे थे तो प्रणब मुखर्जी अब रहे नहीं, यही पी चिदम्बरम उसने जाति जनगणना को डिरेल कर दिया। और सोचिए आज सारे के सारे सवर्ण नेता एकजुट हैं, चाहे पार्टी कोई भी, और कहते हैं कि जाति, अरे जाति के नाम पर फायदा आपने लिया। कैबिनेट मिनिस्ट्री में आप फाइनेंस मिनिस्टर हो जाते हैं, आप, आपने कभी सोचा आप विदेश मंत्री होते हैं, सारा मंत्रालय आप ही के हिस्से में आता है, आप ही होशियार हैं। यही है जाति का रसूख। और चलिए मान लीजिए जाति खत्म होनी चाहिए, पी चिदम्बरम का सलाह, की सलाह है कि सरनेम हटना चाहिए, अंतरजातीय विवाह होना चाहिए। पी चिदम्बरम जी, जाति इससे खत्म नहीं होगी। जाति खत्म होगी इससे कि आपको कॉलेज यूनिवर्सिटी सरकारी बनाने पड़ेंगे। लोग ठग रहे हैं, ये लोग कलम कसाई हैं। मैं बता रहा हूं अंतरजातीय विवाह से जाति खत्म नहीं होगा। मैं बता रहा हूं जाति खत्म नहीं होगा तब तक जब तक इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। मैं बता रहा हूं जाति कैसे खत्म होगी। जाति खत्म होगी बाबा साहब के बताए रास्ते से। जाति खत्म होगी इस देश का संविधान जब पूरी तरह से लागू हो जाएगा तब। जाति खत्म होगी जिन लोगों ने सरकारी स्कूल के मजे लिए, और जब बहुजन दलित पिछड़े आदिवासी जो जाति के आधार पर शोषित थे, जब उनको स्कूल कॉलेज अस्पताल जाने की उनकी बारी आई, जब पढ़ने लिखने की बारी आई, तो इन जातिवादी मनुवादियों ने प्राइवेट स्कूल ले आया। नहीं खत्म होगी जाति। अरे आप हमें रेस में शामिल ही नहीं होने देना चाहते हैं, आप रेस की लाइन को ही मिटा देते हैं। जब हमारे आप, आप पहले दौड़ के अकेले दौड़ के गोल्ड मेडल जीत लेते हैं, और जब हम दौड़ने की लाइन में आते हैं तो आप कहते हैं कि नहीं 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 नहीं, अब तो रेस 200 नहीं 2000 किलोमीटर आगे से शुरू होगा। पहले आपने सरकारी स्कूल का मजा लिया, सरकारी स्कूल बढ़िया था, सरकारी कंपनियों में नौकरी की। आज आपके बच्चे विदेश जा रहे हैं, आज आप कॉर्पोरेट में हावी हो रहे हैं, आज आप बिजनेस ट्रेड कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि आपकी सात पुश्तें जाति के नाम पर पढ़ती लिखती आई, व्यापार करते आई। आपकी सात पुश्तों के पास पैतृक संपत्ति थी, जाति का रसूख था।
और आज जब दलित पिछड़े आदिवासी 75 साल हुए हैं, आज भी संविधान आपके हाथ में है, आपको लागू करना है। इस देश का फाइनेंस मिनिस्टर आप बनते हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जज आप होते हैं, चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस आप होते हैं, और आपको सिर्फ जाति गिनती होने से इतनी तकलीफें होने लगी और आपको लगता है कि आपकी संख्या कम है, इसमें आपकी गलती नहीं है, आप किस जाति में पैदा हुए आपकी गलती नहीं है, ये बात ठीक है। लेकिन जो जाति के प-, क्या कहा था ओम प्रकाश वाल्मीकि ने कि उनकी मां ने जन्मे बावन ही बावन, हमारी मां ने जन्मे अछूत ही अछूत। हम भी तो जाति लाइन में लगकर पैदा नहीं हुए थे, फिर क्यों हमें क्यों रोका स्कूल जाने से, हमें क्यों रोका बिजनेस करने से, हमें क्यों रोका खेलने से, हमें क्यों रोका पढ़ने लिखने से? विद्या बिन गति गई, गति बिन मति गई, मति बिन व्यापार गया, व्यापार बिना हम शूद्र कहलाएं। हमें क्यों रोका संसाधनों से? तो हमारे सात पीढ़ियों को संसाधनों से रोका, 2000 साल तक रोक दिया, और 75 साल बाद जब जाति जनगणना शुरू हो रही तो आपको दर्द हो रहा है। जाति कैसे खत्म होगी पी चिदम्बरम साहब, हमसे सुनिए आप। जाति खत्म होगी सरकारी नौकरियों से, जाति खत्म होगी सरकारी स्कूल कॉलेज से, जिनके पास पैसे नहीं है उनके बच्चे भी पढ़े। जाति खत्म होगी जब चरवाहा विद्यालय खुलेगा और चरवाहा का बच्चा भी पढ़ेगा और मेरे जैसे कल आपके आंख में आंख डालकर पत्रकारिता करेगा। अगर चरवाहा विद्यालय न होता तो हम लोग नहीं स्कूल कॉलेज पहुंच पाते। ऐसे नहीं खत्म होगा चिदम्बरम जी। आप जो इंडियन एक्सप्रेस में लिखते हैं ना, हम पढ़ते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूं तब तक जाति खत्म नहीं होगी जब तक bahujan समाज के लोग नहीं लिखने पढ़ने लगेंगे। Media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, क्या किया इन लोगों का नया षड्यंत्र समझिए। तुम डाल डाल ये पात पात हैं। आजादी के समय तक सब अच्छा था, सरकारी नौकरियां थी, सरकारी स्कूलें थी। आजादी के बाद 70 के दशक तक सब अच्छा था, तब तक जब तक दलित पिछड़ा न तो वोट गिराता था न स्कूल जाता था, वो मजदूर था, तब तक सब कुछ चलने दिया। लेकिन जैसे ही दलित पिछड़ा आदिवासी, बाबा साहब ने एस सी एस टी को रिजर्वेशन दे दिया था शुरू में, उसके बाद 92 में मंडल कमीशन लागू हुआ, उसके बाद से इनको पता चल गया कि अरे अब तो प्राइवेट कंपनियां होनी चाहिए, प्राइवेट कॉलेज यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, नौकरी सरकारी नहीं एडहॉक पे होना चाहिए। ये सब साजिश है, यही जातिवाद है। अब जातिवाद मूछ रखने पर नहीं है, घोड़ी चढ़ने वाला बेवकूफ लोग हैं। अब जातिवाद महीन जातिवाद है, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, मीडिया में, जुडिशियरी में, ब्यूरोक्रेसी में, बिजनेस में। आप लीजिए दिलीप मंडल से क्लास, सोचिए किस तरह से एक जाति जनगणना ने बीजेपी और कांग्रेस दोनों के ब्राह्मण नेता को एकजुट कर दिया है, एक साथ दोनों एक भाषा बोल रहे हैं। अब मुझे तो लगता है सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू के जो सवर्ण नेता हैं वो भी यही भाषा बोलते होंगे। तो सोचिए, ये पी चिदम्बरम है, जाति जनगणना रोकने वाला शख्स। अब नहीं रहे, वो मर गए, राष्ट्रपति बने थे, भारत रत्न भी मिला। प्रणब मुखर्जी सबसे बड़े जाति जनगणना के विरोधी थे। कपिल सिब्बल, प्रणब मुखर्जी और पी चिदम्बरम की तिकरी थी यूपीए टू में, जिसकी वजह से कांग्रेस 42 सीट पर सिमट गई और सारे लालू यादव को सेंडिंग कर दिया गया।
एकमात्र वीरप्पा मोइली रह गए थे, रामविलास पासवान निकल चुके थे, लालू यादव निकल चुके थे, राम बेनी प्रसाद वर्मा निकल चुके थे, अर्जुन सिंह को बेमौत मार दिया इन लोगों ने। जातिवाद तब खत्म होगा जब इस देश के S C, S T, O B C, दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, गरीबों के बच्चों को स्कूल में मौका मिलेगा, सरकारी नौकरियां मिलेंगी। तीन तीन पीढ़ी, चार चार पीढ़ी लगती है किसी समाज को बदलने में। और सबसे बड़ी बात जो आपकी सामाजिक संपत्ति है, सोचिए आप, आज जो बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ेगा वो बाद में उसको प्राइवेट स्कूल में पढ़ना पड़ेगा, अगर उसके पास पैसा है तो। अमेरिका, लंदन जाके डिग्री लेनी पड़ेगी, भारत में नहीं ले पाएगा वो, डॉक्टर नहीं बन पाएगा, इंजीनियर नहीं बन पाएगा, क्योंकि सरकारी स्कूल को बर्बाद कर दिया गया है। और इसलिए बर्बाद किया गया कि S C, S T, O B C के लोग ना पढ़ पाए। आज जो बच्चा प्राइवेट स्कूल में पढ़ेगा वो बाद में I I T, I I M, D U, J N U का मजे लेगा या अमेरिका विदेश जाएगा। तो सोचिए, जो आज सरकारी में पढ़ेगा उसको बाद में प्राइवेट में पढ़ना पड़ेगा, और वो भी पैसा हो तब। लेकिन जो आज प्राइवेट में पढ़ेगा, जिसके पास पैसा है, वो बाद में सरकारी का मजा लेगा। ये किसने किया? जब दलित, पिछड़े, आदिवासी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पीएचडी करने लगे, नौकरियां में जाने लगे, तो इन्होंने not found suitable लिखा। इन्होंने not found suitable से भी जी नहीं बढ़ा तो इन्होंने ढॉक कर दिया, प्राइवेटाइज कर दिया। जब दलित पिछड़े आदिवासियों ने नौकरी क्लेम करने लगे तो रेलवे को प्राइवेटाइज कर दिया, एयर इंडिया को प्राइवेटाइज कर दिया, एयरपोर्ट को प्राइवेटाइज कर दिया, पीएसयू कंपनियों को बेच रहे हैं। ये स, ये है जातिवाद। चिदम्बरम जी, आप मत समझाइए, bahujan समाज अब बहुत जागरूक है और वो आपको जवाब देना जानता है। तो सोचिए ये लोग किस तरह से एकजुट हैं, और यही लोग हैं धर्म के नाम पर टाडा, पोटा, पीएमएलए, ईडी। मैं फिर कह रहा हूं, ये तो शुक्र मनाइए कि मोदी जी के सरकार में कुछ सवर्णों पर कार्रवाई हुई है। दरअसल आम आदमी पार्टी पर इसलिए कार्रवाई हो रही है कि आम आदमी पार्टी इकलौती पार्टी है जो बीजेपी को नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि आम आदमी पार्टी वैश्य समाज का वोट लाती है अपने पास, इसलिए उसके सवर्ण नेताओं को जेल में डाला जा रहा है। लेकिन कांग्रेस अब तक S C, S T, O B C, Lalu Prasad Yadav, Mulayam Singh Yadav, Shibu Soren, Hemant Soren, ऐसे दलित पिछड़े आदिवासियों को जेल में डालती थी। इस देश में आरएसएस की असली मां कांग्रेस है, बीजेपी नहीं। और आज जाति जनगणना के खिलाफ कांग्रेसी सवर्ण हो या बीजेपी वाले सवर्ण हो, सब एकजुट हो रहे हैं, गोलबंद हो रहे हैं। 2024 में bahujan समाज के नेताओं को एकजुट होना चाहिए, नहीं तो आपके आने वाली नस्लें लाचार और बेबस हो जाएगी। क्या किया अखिलेश यादव के साथ? मायावती जी ठीक कहती हैं, मैं फिर कह रहा हूं, देवेंद्र फडणवीस की भाषा, पी चिदम्बरम की भाषा एक है, इसीलिए क्योंकि उनको अपने जातीय हितों की रक्षा करनी है और वो अब खुलकर नहीं बोलेंगे, साफ साफ नहीं बोलेंगे। अरे आरएसएस प्रमुख की बात मान लो, प्रायश्चित ही कर लो। अगर जाति खत्म करनी है तो इस देश में आपको रिप्रेजेंटेशन देना पड़ेगा, डाइवर्सिटी लाना पड़ेगा।
चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक जिसकी जितनी संख्या है उस अनुपात में उसकी नियुक्ति करनी पड़ेगी। जमीन का बराबर बंटवारा करना पड़ेगा। जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है। सीएम, पीएम, एसपी, डीएम, चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक, जब तक पावर सेंटर्स में media, judiciary, college, university, bureaucracy, business में एससी, एसटी, ओबीसी के लोग नहीं आएंगे तब तक जाति खत्म नहीं होगी। जाति का संबंध टाइटल से नहीं है। मैं सिंह लगाता हूं, मेरे दोस्त ओबीसी के लोग भारद्वाज लगाते हैं, मेरे दोस्त शेड्यूल कास्ट के लोग अग्निहोत्री लगाते हैं। अरे टाइटल बदल लेने से जाति खत्म होती तो एससी, एसटी, ओबीसी के लोग सारा टाइटल बदल लेते। टाइटल बदलने से जाति खत्म नहीं होगी, जाति खत्म होगी जमीन के इक्वल बंटवारा से, जाति खत्म होगी बिजनेस के इक्वल मौका से, जाति खत्म होगी इक्वल अपॉर्चुनिटी से, जाति खत्म होगी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में इक्वल दाखिला से, जाति खत्म होगी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में इक्वल जज बनाने से, जाति खत्म होगी इस देश के media, judiciary, college, university, bureaucracy, business में सबका रिप्रेजेंटेशन से। और वो रास्ता खुलता है जाति जनगणना से और उसके बाद बनने वाली पॉलिसी से। ये बात पी चिदम्बरम को नहीं समझ में आती है, क्योंकि जो जितना पढ़ा लिखा मनुवादी है वो उतना महीन जातिवादी है। और ये पी चिदम्बरम सबसे बड़े कास्टिस्ट हैं और ये कह रहे हैं कि हमारी गलती नहीं कि हम किस जात में पैदा हुए। अरे आपकी गलती नहीं है, गलती तो हम लोगों की है कि आपने जाति बनाई, आपके पूर्वजों ने जाति बनाई और अपने आप को ऊपर रखा और हमें नीचे डाल दिया। अरे गलती तो उनकी है जिनके साथ जाति के आधार पर भेदभाव हुआ। और जब बाबा साहब ने जातियां खत्म की, जब इस देश में संविधान लागू हुआ तो संविधान लागू भी आपने नहीं किया। संविधान के नाम पर आप सीएम, पीएम, एसपी, डीएम बने, लेकिन उसी संविधान को बाकी लोगों के लिए लागू नहीं किया। तो पी चिदम्बरम लिख, ये कलम कसाई हैं ये लोग। ये लोग इनके लिखने पर मत जाइए, ये मीठा मीठा बोलेंगे और आपको काट देंगे। इनको आंख में आंख डालकर जवाब देना पड़ेगा। जाति तब खत्म होगी जब सबको इक्वल बराबर मौका मिलेगा और वो भी रिप्रेजेंटेशन मिलेगा और वो भी पावर सेंटर्स में, media, judiciary, college, university, bureaucracy और बिजनेस, जमीन, इन संसाधनों में बराबरी का जब तक बंटवारा नहीं होगा तब तक जातिवाद के लाभार्थी अपने आप को रोते रहेंगे। एक सिर्फ आपकी संख्या कम हो गई तो आपको जाति खत्म करने की चिंता सताने लगी। तब तक आप कहां थे जब तक आप जाति के नाम पर मजे ले रहे थे? तब तक आप कहां थे जब तक जाति के नाम पर बाकी लोगों को टॉर्चर किया जा रहा था? जातिवाद के खिलाफ लड़ाई कहां कहां है? जहां जहां दलित पिछड़े आदिवासी नेता हैं वहां वहां जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है। जहां जहां कांग्रेस बीजेपी लंबे समय से टिकी हुई है वहां वहां जातिवाद की जड़ें बहुत गहरी है। इस देश में जातिवाद शादी ब्याह से खत्म नहीं होगा, शादी ब्याह होगा ही नहीं जब तक आप सिस्टम में नहीं आएंगे। इस देश में जातिवाद खत्म होगा पावर सेंटर्स की भागीदारी से, स्कूल कॉलेज की भागीदारी से, बिजनेस की भागीदारी से, मीडिया की भागीदारी से, जुडिशियरी की भागीदारी से। आप करके दिखाइए मेरे साथ जातिवाद।
मैं फिर कह रहा हूं, जब तक चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक इस देश के हर कम्युनिटी के लोग बड़ी अपनी संख्या में नहीं बनेंगे, तब तक इस देश में जातिवाद चलता रहेगा। और पी चिदम्बरम जैसे लोग, देवेंद्र फडणवीस जैसे लोग अपने आप को जाति जनगणना होने से विक्टिम बता रहे हैं। सोचिए, जिन्होंने 2000 साल तक जाति की मलाई खाई, जाति के नाम पर बिजनेस किया, जाति के नाम पर पढ़ाई लिखाई की, जाति के नाम पर संसाधनों पर कब्जा कर लिया, आज वो जाति जनगणना से इतने आहत हैं, दुखी हैं। इसलिए बाबा साहब ने इलाज करके गए हैं, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। एक वोट का अधिकार न होता तो हमारी जाति भी न गिनी जाती। इसलिए मैं कह रहा हूं, पी चिदम्बरम जी, आप बहुत शातिर हैं या बहुत भोले हैं? भोले तो आप नहीं हैं, बहुत शातिर हैं। और आपको लगता है जाति खत्म करने का एक ही रास्ता है कि बहु इस देश के जो शोषित वंचित है, जिनको जाति के नाम पर शोषित किया गया है, वंचित किया गया है, जिनका शोषण हुआ, उनको जाति के नाम पर मौका देना पड़ेगा। बीमारी टीबी का है ना, तो इलाज बुखार का नहीं चलेगा। बीमारी कैंसर का है ना, तो इलाज टीबी का नहीं चलेगा। जाति के नाम पर शोषण, जाति के नाम पर ही इलाज होगा। जाति जनगणना और जनगणना के आधार पर रिप्रेजेंटेशन, और वो भी कहां? पावर सेंटर्स में। Media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, sports, cinema, इन पर जब तक भागीदारी नहीं होगी बाकी कम्युनिटी का, तब तक जातिवाद खत्म नहीं होगा। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए कि क्या जाति जनगणना के विरोध में तमाम दलों के सवर्ण नेता एकजुट हो गए हैं? क्या bahujan नेताओं को एकजुट नहीं होना चाहिए? शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।